Good evening everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल प्राइम टीम्स में। तो भैया हमारा favourite competition women super smash का मैच नंबर 26 हम कवर करेंगे। इस सीज़न कुछ खास ही रहा है ये हमारा वुमेन सुपर स्मैश का सीज़न। ऑलमोस्ट 90% विनिंग रिकॉर्ड के साथ अभी हम चल रहे हैं इस टूर्नामेंट में। यही फॉर्म कंटिन्यू रखने के लिए हमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, आ, आपको वीडियो देखने की मेहनत करनी पड़ती है और मुझे नोट्स बनाने की और वीडियो बनाने की मेहनत करनी पड़ती है। आ, तो यही है, वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना। Auckland Heart versus Wellington Blaze का मैच आपके लिए जैकपॉट मैच हो सकता है। आ, दोनों ही साइड्स में कुछ ऐसे छुपे हुए प्लेयर्स हैं जिन्हें अगर आप ले लोगे ना, वही जो अपन हर मैच में कर रहे हैं, तो अल्ट्रा क्लीन स्वीप होने से आपका कोई नहीं रोक सकता। वीडियो लाइक करके स्टार्ट करना, भाई की दुआ लगेगी। इन केस आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पे नहीं आए हो तो कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर टैप करो और पहुंच जाओ भाई टेलीग्राम चैनल पे। वीडियो में मैं अपनी टीम दे देता हूँ, अगर कुछ चेंज होता है तो फाइनल और अपडेटेड टीम आपको मिल जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका नाम है प्राइम टीम्स। आके ज्वाइन कर सकते हो। I S L, B B L, P S L आने वाले सारे मैचेस की टीम आपको यहाँ पर मिल जाती है। ठीक है, वापस चलते हैं मैच की तरफ। ऑकलैंड हर्ट और वेलिंगटन ब्लेज का मैच खेला जाएगा 20 जनवरी तीन बज के चालीस मिनट सुबह सुबह ये मैच स्टार्ट होगा हमारे यहाँ के अकॉर्डिंग। वेन्यू जो रखा गया इस मैच के लिए ईडन पार्क ऑकलैंड। वेदर की बात करूँ ऑकलैंड में तो 27 डिग्री सेल्सियस क्लियर वेदर रहने वाला है। ठीक है, ईडन पार्क में आ, अभी वुमेन सुपर स्मैश के दो मैचेस हुए हैं इस साल, जिसमें से एक बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है और एक बार चेस करने वाली टीम जीती है। इस वेन्यू पर अगर बाकी रिसेंट मैचेस की मैं अगर मैं आपको बताऊं, एक छोटी सी समरी दूं तो 14 जनवरी 2022 को मैच हुआ था ओटागो और ऑकलैंड हार्ट का। यहाँ पे क्या ओटागो 10 विकेट से जीत गया था, यानी चेस करने वाली टीम जीती। उससे पहले 6 जनवरी 2022 को ऑकलैंड और कैंटरबरी का मैच था, यहाँ पे ऑकलैंड एक रन से जीता था डिफेंड करते हुए। उससे पहले 35 रन डिफेंड, उससे पहले चेज, उससे पहले चेज। ठीक है, तो पिछले पांच मैचेस हमने देखे जिसमें तीन बार चेज हुआ है और दो बार स्कोर डिफेंड हुए हैं। और स्कोर डिफेंड कब हुए हैं? जब आपने बनाए हैं 135 के ऊपर। तो अगर आप बैटिंग फर्स्ट कर रहे हो तो आपको 135 ऊपर जाना पड़ेगा, जो कि अगर वेलिंगटन ब्लेज पहले बैटिंग करती है तो ईजिली चली जाएगी, उनकी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। अगर ऑकलैंड हार्ट पहले बैटिंग करती है तो उनके लिए थोड़ी मुश्किलें आएंगी। क्यों? क्योंकि एक तो वेलिंगटन का बॉलिंग अटैक इतना स्ट्रॉन्ग है, ऊपर से जब वो चेस करने आएंगे तो उनके पास भाई Sophie Devine, Amelia Kerr, Maddy Green, तमाम ऐसे बैट्समैन हैं जो किसी भी बड़े टोटल को ईजिली चेस कर सकते हैं। ठीक, कौन सा बैट्समैन है जिसको इस, या फिर बैटर है, वुमेंस में बैट्समैन नहीं बैटर यूज़ होता है, तो वही चीज़ कौन सा बैटर है जिसको इस वेन्यू पे बैटिंग करना पसंद है? तो देखो भैया अन्ना पीटरसन वापस आ चुके हैं, मुबारक हो ऑकलैंड वालों। वैसे ही अन्ना पीटरसन की सर्विसेज बहुत मिस कर रही थी ऑकलैंड, तो पीटरसन वापस आ चुकी हैं। ठीक, वो खेलेंगी। आ, दो मैचेस खेली इधर सुपर स्मैश के सिर्फ एक रन बना पाई है। होडली हडलसन जरूर 130 रन बना चुकी है इस वेन्यू पे। केटी पर्किंस अच्छा करती है इस वेन्यू पे, लॉरेन डाउन अच्छा करती हैं, आ, बाकी किसी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। तो ये तीन बैट्समैन जो इस वेन्यू पे अच्छा करते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। बॉलर्स की तरफ चलूँ तो हाईएस्ट विकेट टेकर है इस वेन्यू पे नौ विकेट के साथ फ्रान जोनस।
उनके बाद आप देखोगे आठ विकेट के साथ अन्ना पीटरसन, पाँच विकेट है हडलसन के पास, पाँच है बेला आर्मस्ट्रॉन्ग के पास, चार है कैली के पास, पाँच जैसे प्रसाद, दो मॉली पेनफोल्ड के पास हैं। ठीक है, तो ये वो बॉलर्स हैं जिनको ईडन पार्क पे बॉल डालना पसंद है। स्क्वाड और प्लेइंग इलेवन की तरफ चलता हूँ। ऑकलैंड के स्क्वाड से अपन स्टार्ट करते हैं। तो इधर कौन आया है भैया? अन्ना पीटरसन वापस आ चुकी है, वो मैं आपको बता चुका। बाकी और कोई चेंज इस स्क्वाड में है नहीं। ठीक, इनके प्लेइंग इलेवन अब क्या होगी? लॉरेन डाउन ओपन कर रही थी, ओपन करती रहेंगी। इजी गेज या फिर केटी पर्किंस, दोनों में से कोई एक ओपन कर रहा था। अब दोनों ही ओपन नहीं करेंगे, आ जाएंगी सीधा अन्ना पीटरसन। अन्ना पीटरसन के आने से क्या होगा कि गेज को बाहर जाना पड़ेगा। अगर गेज बाहर जा रही हैं तो अब आपकी विकेट कीपिंग करेंगी केटी पर्किंस। तो ये रहेगा इनका टॉप थ्री, डाउन, पीटरसन और पर्किंस। मेरे लिए तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, तीनों को ही मैं लेके जाता हूँ। मिडिल ऑर्डर में चलोगे तो बेला आर्मस्ट्रॉन्ग, होली हडलसन, ठीक है, हडलसन आपके लिए वापस आ चुकी हैं या नहीं वो मैं आपको एक बार चेक करके बता देता हूँ। तो हाँ, लास्ट मैच में हडलसन नहीं खेली थी, इस मैच में भी हडलसन मुझे ऑफिशियल स्क्वाड में नहीं दिख रही है, मतलब हडलसन नहीं खेलने वाली है। हडलसन की जगह अब क्या होगा कि इजी गेज बाहर नहीं जाएगी और इजी गेज जो है हडलसन की जगह ले लेगी, यानी पाँच नंबर पर अब इजी गेज आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएगी। तो ये रहेगा टॉप टॉप फाइव। मेरे लिए टॉप तीन ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बेला मैं लेता नहीं हूँ, बेला आर्मस्ट्रॉन्ग मैंने कभी नहीं लिया और ना मैं लूँगा। यहाँ से इजी गेज भी मैं नहीं लूँगा। एमी हुकर आप चाहो ले सकते हो, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं मिला, उससे पहले दो विकेट। आयरलैंड कैली को लास्ट मैच में हमें हमने लिया था, कोई नहीं ले रहा था, दो विकेट उन्होंने लिए थे। साची शहरी ने अच्छी नहीं खेली थी, पच्चीस छब्बीस रन की जल्दी जल्दी। फ्रान जोनस को एक विकेट मिला, पेनफोल्ड को जीरो विकेट, जैसे प्रसाद को लास्ट मैच में जीरो विकेट मिले थे। ठीक है, बॉलर जो एक मैं हमेशा लेता हूँ, जो पुराने यूजर्स हैं उनको पता है, मैं फ्रान जोनस और ऊपर से जो तीन बैट्समैन बताए वो प्लस फ्रान जोनस, ये चार प्लेयर्स मैं हमेशा लेके चलता हूँ। इन केस ये लोग पहले बॉल डालते हैं ऑकलैंड वाले तो मैं एक एक्स्ट्रा बॉलर लूँगा, ठीक है, कैली प्लस अगर कंडीशन सपोर्ट कर रही है फास्ट बॉलर्स को तो मैं मोली पेनफोल्ड की तरफ भी जा सकता हूँ। तो ये चीज़ें जो आप भी कर सकते हो, वरना जो पांच प्लेयर्स आपको लेने हैं वो आपके सामने, एक बॉलर, एक ऑलराउंडर और ऊपर के तीन बैट्समैन, ठीक, ये चीज़। तो ये पांच प्लेयर हमने ले लिया ऑकलैंड की तरफ से। अब आगे चलते हैं वेलिंगटन की तरफ। तो वेलिंगटन के लिए सेम स्क्वाड इन्होंने अनाउंस किया है, फुल फ्लेज्ड इनका स्क्वाड है। सोफी डिवाइन लास्ट मैच में आई, बीस रन बनाए थे, तीन ओवर डाले थे, विकेट कोई नहीं मिला था हालांकि इन्हें, आ, लेकिन हाँ तीन ओवर जो डाले थे वो ज़बरदस्त डाले थे और बहुत किफ़ायती ओवर डाले थे, ठीक है। फिर आई थी जॉर्जिया प्लेमर, छः रन बना पाई थी सिर्फ। मैडी ग्रीन ने ग्यारह रन बनाए थे। अमीलिया कर उनतीस रन और तीन विकेट लिए थे लास्ट मैच में, जिसमें फेडन इनके विकेट कीपर। मनेका सिंह अभी भी इंजरी प्रोन है, यानी कि अवेलेबल नहीं है, तो रेबेका खेल रही हैं। थैमसी न्यूटन को लास्ट मैच में इन्होंने प्रमोट किया था, वन डाउन बैटिंग करने, बारह रन उन्होंने बनाए थे। ली कैस्पर, जेस्कर, सारा जेटली और केटलिन किंग, यह है इनका बॉलिंग अटैक, ठीक है। अब दो सिनेरियो होंगे, ठीक है, वो मैं आपको Dream11 पे समझा दूंगा। अभी के लिए जो मोटे मोटे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स, मतलब सब मोटे नहीं हैं लेकिन जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उसमें सोफी डिवाइन का नाम है। सोफी डिवाइन के बाद अमीलिया कर, अमीलिया कर के बाद ये दो बैट्समैन और ऑलराउंडर, और फिर सीधा बॉलिंग की तरफ मैं चलता हूँ, ली कैस्पर, जेस कर, सारा जेटली, ठीक है, तीन और दो पाँच।
तो ये सारे के सारे प्लेयर्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब हमें एक प्लेयर को एक्स फैक्टर बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब वो एक्स फैक्टर क्या होगा ना, वो टॉस पर डिपेंड करेगा। मान लो अगर वेलिंगटन पहले बॉल डाल रहा है तो मैं प्लमर को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर जो कि केटलिन किंग या फिर थैमसी न्यूटन हो सकता है, उन दोनों में से किसी एक को ले लूँ। लेकिन हाँ, ये रिस्की चीज़ें हैं, जो रिस्क अफोर्ड कर सकता है वही सिर्फ इन चीज़ों पे ध्यान देना, बाकी जो पहले सेफ प्लेयर्स बताए थे वो लेके चुपचाप टीम बना लेना, ठीक, ये चीज़। अब हेड टू हेड कुछ रिकॉर्ड्स देख लेते हैं। टोटल इनके बीच इक्कीस मैचेस हुए हैं और इक्कीस में से सोलह बार जीती है भैया वेलिंगटन, सिर्फ पाँच बार जीत पाई है ऑकलैंड। उन मैचेस में क्या हुआ है, कौन हेड टू हेड में अच्छी बैटिंग करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अमीलिया कर का अड़तीस का एवरेज है, चार मैचेस में एक सौ पचपन रन बना चुकी है ऑकलैंड के सामने। नीचे आके देखोगे तो यहाँ से आपको जॉर्जिया प्लमर दिख जाएंगी, चार मैचेस खेले हैं ऑकलैंड के सामने, सिर्फ तेईस रन बना पाई है। और नीचे आओगे मैडी ग्रीन ने चार मैचेस में एक सौ दो रन बनाए हैं। और बात करूं अगर डिवाइन की, तो डिवाइन ने दो मैचेस खेले ऑकलैंड के आगे और सिर्फ चालीस रन ये बना पाई हैं, तो इसको बैटर करना चाहेगी कल सोफी डिवाइन, ठीक है। ऑकलैंड की तरफ से अगर मैं बात करूं तो देखो यहाँ पे क्या हुआ है ना, बॉलिंग सेक्शन से बॉलिंग सेक्शन से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा आठ विकेट लिए हैं जेस कर ने और सात विकेट लिए हैं अमीलिया कर, तो दोनों कर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। बाकी सारा जेटली ने सात विकेट लिए हैं, तो जेटली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये तीन तो वैसे भी हमारे लिए मेन बॉलर्स थे। आ, अगर मैं सामने से बात करूं ऑकलैंड की तरफ से, तो यहाँ पे आपको पाँच विकेट के साथ होली हडलसन दिख जाएंगी, लेकिन वो खेलेंगी नहीं। पाँच विकेट अन्ना पीटरसन के पास हैं, उन्हें हम लेने वाले हैं। चार विकेट केली के पास हैं, उन्हें हम लेने वाले हैं। फ्रान जोनस के पास पाँच विकेट हैं, उन्हें हम लेने वाले हैं, ठीक है। तो तीन बॉलर हमें यहाँ से भी अच्छे मिल जाते हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको चलना है Dream11 पे और वहाँ पे हम बनाने वाले हैं अपनी Dream11 team, तो वो देखनी है। तो हम आ चुके हैं Dream11 पे टीम क्रिएशन के टैब पे। अब सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन हमें डिसाइड करना है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन दो चॉइसेस है आपके पास, इजी गेज और जेस मैकफेडन। अगर आपको लगता है कि गेज उतने रन नहीं बना पाएगी और जेस मैकफेडन आपको विकेट कीपिंग पॉइंट्स दे सकती है, क्यों? सामने देखोगे तो तीन स्पिनर्स आपको बॉल डालते हुए दिख जाएंगे, ली कैस्पर, सारा जेटली, अमीलिया कर, ठीक है। अब तीनों के तीनों बॉलर्स पे स्टंपिंग के चांसेस बनेंगे, कैचेस के चांस बनेंगे, प्लस रन आउट के चांसेस। तो आप जेस मैकफेडन के साथ जा सकते हो। अगर आपको बैटिंग प्रॉपर लेना है तो आप इजी गेज की तरफ जा सकते हो। मैं जो लास्ट मैच में गेज ने बैटिंग करी थी उसके पर्सपेक्टिव से देखूं तो गेज ने ठीक ठाक बैटिंग करी थी, लेकिन आज बॉलिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो हो सकता है कि गेज उतने ज़्यादा रन ना बना पाए जितने हमें जेस मैकफेडन सिर्फ कीपिंग के पॉइंट्स दे दे। तो मैं जेस मैकफेडन की तरफ जा रहा हूँ। फिर मैं चलूँगा बैटिंग सेक्शन की तरफ, तो यहाँ से मैं लॉरेन डाउन लूँगा। लॉरेन डाउन लेने के बाद मैं जॉर्जिया प्लमर लूँगा और फिर मैं केटी पर्किंस लूँगा, ठीक है। ये मेरे तीन प्रॉपर जो हैं बैटर्स रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ चलूँगा, अमीलिया कर, ली कैस्पर्क, जेस कर और अन्ना पीटरसन, ठीक है। अभी सिर्फ तीन परसेंट सिलेक्शन है इनका, क्यों? लोगों को कम पता है। जैसे ही अगर प्लेइंग इलेवन लोग देख लेते हैं, देखो मैच जो है साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा, तो आप क्या करना, लीग ज्वाइन करके रख लेना और अन्ना पीटरसन को टीम में अपने एटलीस्ट लेके रखना। ये कंफर्म है कि खेलेंगी। आ, जो लोग उठ गए वो बच जाएंगे, जो नहीं उठ पाए अपनी टीम एडिट नहीं कर पाए वो बिना अन्ना पीटरसन के आ जाएंगे, ठीक। तो ये चीज़ हो जाएगी। अब हो क्या रहा है ना, Dream11 पे मेरे को पांचवा ऑलराउंडर लेना था एरलिन केली, लेकिन वो चीज़ यहाँ पे कर नहीं सकते। वो चीज़ आप 11 Challengers ऐप पे कर सकते हो। उस ऐप के बारे में मैं आपको बताऊंगा। अभी यहाँ पे हम अपनी टीम जो है कंप्लीट करते हैं। फिर चलूँगा मैं बॉलिंग सेक्शन की तरफ। अच्छा, सोफी डिवाइन साढ़े नौ करोड़ की हैं, उन्हें भी मुझे लेना है। Dream11 पे नहीं ले पा रहा हूँ, आपको आगे बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हो। यहाँ से सारा जेटली हमें लेना है, फ्रान जोनस हमें लेना है, और जो हमारा तीसरा बॉलर रहेगा वो मोली पेनफोल्ड, बेला आर्मस्ट्रॉन्ग और हुकर के बीच रहेगा। अगर तो पहले बॉल डालते हैं तो पेनफोल्ड, अगर पहले बैटिंग करते हैं तो बेला आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है। इतना क्लियर और सॉर्टेड डिसीजन रहेगा हमारा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले तो एक चीज़ बता दूं कि सोफी डिवाइन को ड्रॉप करना बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा और मैं नहीं चाहता कि आप लोग वो रिस्क लो। देखो रीज़न सिंपल सा था कि मैं अभी आपको सोफी डिवाइन नहीं लेके दिखा रहा था। क्यों? अभी हमने किस बेस पे टीम बनाई कि वेलिंगटन जो है पहले बॉल डाल रहे हैं, वेलिंगटन पहले बॉल डाल रहे हैं तो बॉलिंग देख लो बहुत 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 ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ऑकलैंड मुश्किल से साठ या सत्तर रन बना पाएगा, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा मैं बता रहा हूँ। और उतने ही रन में हम सोफी डिवाइन की जगह अगर एक्स्ट्रा बॉलर्स ले रहे हैं तो हमारे लिए हमेशा बेनिफिशियल ही होगा। फिर भी अगर आपको बहुत ज़्यादा सेफ ही जाना है तो आप एक चीज़ कर सकते हो, आप यहाँ से पीटरसन को भी ड्रॉप कर दो और आप यहाँ से सोफी डिवाइन ले ही लो, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, है ना। ये रिस्क सिर्फ वही अफोर्ड कर सकते हैं जिनके पास बैकअप हो, तो मैं समझता हूँ आपकी मुश्किल है, तो आप डिवाइन को ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब आपने डिवाइन ले लिया, अब आपकी कैप्टनसी तो कर को फिक्स है। वाइस कैप्टनसी अगर आपको लगता है आ, जेटली फिर से दो विकेट ले सकती है, जस्कर फिर से विकेट ले सकती है, तो कर या फिर जेटली दोनों में से किसी एक को बना सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं इस मैच में ली कैस्पर ज़्यादा विकेट ले लेगी या फिर डिवाइन भी विकेट ले सकती है, तो फिर आप क्या करना, आप डिवाइन की तरफ जाना। क्यों? लोगों को जेस कर और सारा जेटली ज़्यादा पसंद है, क्यों? क्योंकि लास्ट दो तीन मैचेस से वो ज़्यादा विकेट लेती हुई आ रही हैं, नो डाउट, और अच्छी चॉइसेस भी हैं। लेकिन होता क्या है ना कि सामने अगर वीक बैटिंग हो तो ऐसा कभी नहीं होता कि सिर्फ इस बॉलर को, इस बॉलर को या फिर इस बॉलर को ही विकेट मिलेगा। अगर सामने वीक बैटिंग है तो उस दिन ली कैस्पर्ग भी विकेट ले सकती है, सोफी डिवाइन, थैम्सी न्यूटन और कैटलिन किंग भी विकेट ले सकती है। तो अगर आपको इस थ्योरी के साथ जाना है तो आप कैप्टनसी भले कर को दे दो, लेकिन वाइस कैप्टन से फिर आप सोफी डिवाइन के साथ जाओ, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं जस कर लेंगी फिर से विकेट, तो आप जस कर के साथ जा सकते हो। मैं वैसे डिवाइन प्रेफर करता अगर मैं आपकी जगह होता तो। अब मैं आपकी जगह नहीं हूँ, क्यों? क्योंकि मैच में खेल रहा हूँ 11 Challengers ऐप पे। लेके चलता हूँ आपको 11 Challengers ऐप पे और बताता हूँ वहाँ की टीम, ठीक है। तो ये है 11 Challengers ऐप। अब यहाँ पे क्यों भैया मैं बार बार आपको रिकमेंड करता हूँ खेलना, रीज़न आपको आज पता चल जाएगा, ठीक है। चलते हैं हम इसी मैच पे, Auckland Heart versus Wellington Blaze के मैच में। टीम क्रिएट करते हैं, विकेट कीपिंग सेक्शन सेम जो मैंने आपको बताया था, जैस मैकफेडन या गेज में से आप किसी को भी ले लो। बैटिंग से आप यहाँ से केटी पर्किंस, लॉरेन डाउन और यहाँ आपके पास जो एक बैट्समैन था जॉर्जिया प्लमर, ये तीन बैट्समैन आपने ले लिए। अब ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ हम गए। अब देखो कर ले लिया, कैस्पक ले लिया, डिवाइन ले लिया, कैली इंपॉर्टेंट थी वो भी ले ली, अन्ना पीटरसन इंपॉर्टेंट थी वो भी ले ली, जस्ट कर दिए यहाँ ऑलराउंडर सेक्शन पे, वो भी मैं ले पाया हूँ। छः के छः प्रॉपर जो ऑलराउंडर मुझे लेने थे वो मैं सारे के सारे कवर कर पाया हूँ। अब बॉलिंग सेक्शन से मुझे पता है कि फ्रान जोनस या फिर सारा जेटली। मेरे पास सिर्फ दो अच्छे ऑप्शंस बचते हैं, तो जो भी पहले बॉल डालेगा, मान लो यहाँ से जेटली पहले बॉल डालती है तो मैं जेटली ले लूँगा, अगर फ्रान जोनस पहले बॉल डालती है तो फ्रान जोनस में ले लूँगा। अभी भी मेरे पास दो क्रेडिट फ्री हैं और मैं छः के छः जो ऑलराउंडर थे इंपॉर्टेंट उन सबको लेके लेके आ पाया हूँ, ठीक है। अब जो मैं आपको चीज़ बता रहा था कि बॉलिंग कभी कभी क्या होता है कि बॉलिंग हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो प्लिमर से मैं उतने रन एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ। क्यों? सामने ऑकलैंड की भी अगर आप बॉलिंग देखोगे तो अच्छी है, फ्रान जोनस, केली, अन्ना पीटरसन आप आप चुकी हैं तो अच्छी स्पिन है और फास्ट बॉलिंग भी ठीक ठाक है। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, मैं फ्रान जोनस तो रखूँगा, साथ में मैं सारा जेटली भी रख लूँगा, सिर्फ दो बैट्समैन की तरफ मैं जाऊँगा। लिटरली मुझे यही लगता है कि इन दोनों के अलावा कोई रन बना नहीं सकता बैटिंग सेक्शन में, तो इन दोनों को मैंने रख लिया। कैली बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगी, अन्ना पीटरसन बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगी, फ्रान जोनस मेरे पास एक एक्स्ट्रा बॉलर है इन केस ये लोग पहले बॉल डालते हैं। यहाँ से मेरा सब कुछ कवर है, ठीक है, और यहाँ से भी मैंने सारा जेटली को भी मिस नहीं किया है। चार आठ बारह सोलह और चार डिवाइन के बीस के बीस ओवर मैंने यहाँ से कवर कर लिए, चार आठ बारह ओवर मैंने यहाँ से कवर कर लिए, प्लस टॉप थ्री में से दो बैटर्स मैंने कवर कर लिए हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इधर अभी तो मैं सेम ही जाऊँगा कर और डिवाइन के साथ, वही मेरा मूड है। अगर जसकर को लेने का मन है, विकेट पिच रिपोर्ट देखूंगा, सपोर्ट में है उनके फास्ट बॉलर के तो जसकर को बना दूंगा, वरना मैं सोफी डिवाइन को ही रखूंगा। तो ये फ़ायदा होता है अगर आप ऐसे ऐप पे खेलते हो। तो कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे जाओ, ऐप डाउनलोड कर लो। वुमेंस मैचेस में ये ऐप यार बहुत काम आता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ समझ आ गई होगी। तो मैं मिलूंगा आपके साथ Final Teams लेके सीधा टेलीग्राम चैनल पे। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day. इनके साथ आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर देना, बेल आइकन प्रेस करके रखना। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच जो एशेज सीरीज़ है वुमेंस की, उसके वीडियोज़ आपके लिए आते रहेंगे, तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।